Zeeshan, आप प्रेडिक्टिफाई मी आपकी कंपनी है। Pakistan के बारे में प्रेडिक्शंस बताएं, कब ठीक होगा?
प्रेडिक्शंस डिपेंड करती है डेटा के ऊपर। Pakistan में हम लोगों ने शायद कसम खाई हुई कि डेटा हम डिजिटाइज करके रखेंगे नहीं, तो डेटा बहुत मुख्तसर सा है। कुछ चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगा। मैंने एक आर्टिकल भी लिखा है तारीख़ Pakistan के नाम से, ज़रूर पढ़िएगा। Pakistan जो कौम है ना, मैंने एक अच्छे खासे मुल्कों का सफ़र किया है, तीन चार दर्जन मुल्कों में तो गया हुआ हूँ। Pakistan जैसी कौम नहीं देखी, अजीब जुनूनी वहशी पागल कौम है। कुछ नहीं हो तो भी डांस करती है, कुछ नहीं पे भी खुश है, जो करना चाहे कर लेती है। एक दफ़े इरादा कर ले किसी चीज़ का तो पीछे नहीं हटती। तो बड़ी खुसूस की बात है, जो ये मिट्टी है बड़ी ज़रख़ेज़ है। Pakistan में जब तक हमारा हालात मेरे ख्याल से शायद ठीक नहीं होंगे, जब तक हम कुछ चीज़ों को सही नहीं कर लेते। पहली चीज़ है झूठ। झूठ ख़त्म करना पड़ेगा, हमारी फितरत सानिया बन गया है। झूठ ख़त्म कर दें मुझसे। हर बंदा अपनी तौर पे कोशिश कर ले कि यार मुझे झूठ नहीं बोलना। अखलाक ठीक कर लें, अदब है, पढ़ना शुरू कर दें। Pakistan में तीन चीज़ें हराम हैं। सुअर खाना, हम लोग सुअर नहीं खाते, सच बोलना और किताब पढ़ना। इन तीन चीज़ों को हमने अपने पर हराम कर लिया है। तो सुअर वाली बात तो समझ में आती है, बाकी दोनों चीज़ें समझ में नहीं आती। इस, इस, इसके ऊपर काम करें। Pakistan में यूथ बढ़ रही है तो फ्रस्ट्रेशन बढ़ेगी, बच्चे ज़्यादा होंगे, जॉब्स अवेलेबल नहीं होंगी। और जो दूसरा बड़ा गर्क किया Pakistan, वो किया है मीडिया ने। पहले ज़माने में रेहान भाई कोई बंदा कुछ कर लेता था ना तो सोचता था कि यार कोई क्या बोलेगा। जब से मीडिया आज़ाद हुआ है वो कोई भी मर गई, उसकी भी फिक्र नहीं है। तो मीडिया देख देख कर हर बच्चा चाहता है कि उसके पास बड़ी गाड़ी हो, उसके पास किसी गैर मुल्की शहरियत आ जाए, वो चार लोगों पे अपना रोब कायम कर सके। और पैसे, इल्म का मकसद पैसा कमाना रह गया है। तो ये तमाम चीज़ें चलेंगी तो ऐसा हो नहीं सकता कि मुल्क में अगर अट्ठारह करोड़ लोग हैं तो आप खुद बताएं अट्ठारह करोड़ तो बिल गेट्स नहीं बन सकते ना, वो तो अमेरिका में नहीं बनते तो Pakistan में कहाँ से बनेंगे। अमेरिका से अगर आप एच वन बी वीज़ा निकाल दें तो अमेरिका कलेप्स कर जाए। अमेरिका में सत्तर फ़ीसद से ऊपर बच्चे जो पीएचडी की डिग्री लेते हैं वो बाहर के ग्रेजुएट्स होते हैं, अमेरिका के तो होते ही नहीं है। वो तो एक अमेरिका एक मैग्नेट बना हुआ है, दुनिया भर के ब्रेन को खींच के यहाँ पे ले आता है, वो इन्वायरमेंट प्रोवाइड कर रहा है। तो हर बच्चा तो बिल गेट्स Pakistan में नहीं बन सकता, तो सबने सारे काम करने ही है ना। तो बच्चा अपने हालात को देखे, अपनी रियलिटी का इदराक करे और देखे अपने हिसाब लेते हुए अपने तई बेहतरीन काम क्या कर सकता है और फिर वो आगे बढ़ने के लिए क्या करे। देखिए कुछ काम तो हमारे रोज़मर्रा के होते हैं ना, रोज़ सुबह नौ बजे उठ के ऑफिस जाना है, पाँच बजे आना है, तनख्वाह मिलेगी तो बहुत सारे काम चलेंगे। रात सोने से पहले ये सोचे मैंने आज वो काम, काम कौन सा किया जो मेरे इन कामों से रिलेटेड नहीं था।
जो मुझे आगे बढ़ने में मदद करेंगे। क्या मैंने कोई नई किताब पढ़ी? क्या मैंने किसी नए उस्ताद के पास बैठा? क्या मैंने दीन की कोई नई चीज़ सीखी? क्या मैंने कोई नया स्किल इम्प्रूव की? क्या कोई नया स्किल सेट मैंने अपना बढ़ाया? इन चीज़ों पे काम करता रहे, अपने आप पे मेहनत करता रहे, सर झुकाए, अपने आप पे मेहनत करे तो मुल्क ठीक होगा। अगर आपको इसी बात का इंतज़ार है कि कोई हुक्मरान आएगा, इमरान खान साहब आएंगे या कोई और हुक्मरान आएगा, मुल्क को ठीक कर देगा, ऐसा नहीं होगा। कहनी नहीं चाहिए बात, लेकिन लगता है ये कि आज शायद सहाबा कराम में से भी कोई आके हमारे मुल्क का बन जाए ना सदर, और शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह भी मुल्क के सदर बन जाए, तो भी अवाम का कुछ नहीं होना। बदलना तो हमने है ना, और बदलेंगे कैसे? इल्म जो है वो मोमिन की खोई हुई मीरास है, उसे वापस लेना है। हमारे पास ही था, हमारे पास ही से दुनिया में गया है, उसे वापस लेना है। पढ़ें, पढ़ते रहें और सर झुका के काम करते रहें, लड़ाइयाँ ना करें।
पढ़ने से मुराद अगेन डिग्री नहीं है, पढ़ना है।
अच्छा इंसान बनना है, सारा ही पढ़ना है, डिग्री भी लें। लोग बोलते हैं पैसा नहीं कमाना, तो पैसा ही कमा लो यार। देखिए अमेरिकन माशरे में ना यहाँ पर पैसा ही दीन नहीं है, हमारे माशरे में कुछ भी नहीं है, <laughs> ना पैसा ना दीन है, पैसा ही कमा लो। इस बात का भी क्या रोल है, निकाल दो दस बारह बिल गेट्स, किसने मना किया, बना कमा लो, कमा लो पैसा। ताने ना दें, टांगे ना खींचें, तानो तशनी ना करें लोगों के ऊपर, हसद ना करें। बहुत मुश्किल होती हैं ये चीज़ें। हल्के हल्के जब आदमी अपने पे फोकस करता है ना रेहान भाई, तो उसको इतनी चीज़ें नज़र आती हैं कि बाकी चीज़ का किसी का ख्याल रहता नहीं है। बोलता है अपने नकाइसी गिन लूँ तो क्या कम है कि मैं किसी और के, दूसरा टाइम ही नहीं बचता उसके पास। अपने आप को जिस बंदे को इम्प्रूव करना हो, अपने आप पे काम करना है, दुनिया के लिए टाइम नहीं बचता उसके पास। आप अपनी दुनिया खुद क्रिएट करें, उसमें आराम से सुकून से रहते रहें, दुनिया की फ़िक्र छोड़ दें। वो लोग बोलते हैं ना, this doesn't happen in real world, this in excuse to drift you away from your real vision, live in your own world. वो शायर कहता है, गम की जागीर विरासत में मिली है मुझको, अपनी जागीर में रहता हूँ नवाबों की तरह। एक और शेर बड़ा अच्छा है कि बादशाहत का एतबार ही क्या, बादशाहत का एतबार ही क्या, मसलहतन फ़कीर रहता हूँ। तो, तो अपने आदमी काम करता रहे खामोशी से। तो प्रेडिक्शन जो होती है ना वो मुल्क की होती है, मुल्क लोगों से होता है। लोग डिफाइन होते हैं अपने अखलाक से, अखलाक बनता है तरबियत से और इल्म से, और दोनों से हमने नास्ता नाता काट लिया है। झुकना नहीं चाहते, किसी के नीचे कितना लग के पाँव छू के सीखना नहीं चाहते। हर बंदा बोलता है जी मुझे कौन पढ़ाएगा, मैं तो दस काम जानता हूँ, इसकी ऐसी की तैसी, मैं तो इससे भी अच्छा उससे भी अच्छा। जब तक आप ये करते रहेंगे ना, जब तक मेरे दोस्त है मुफ्ती सईद साहब, मेरे मेंटर भी टीचर भी, उन्होंने मुझे बहुत पढ़ाया। जितनी भी बातें मैंने आपसे कही उनसे सुनी होंगी, मैं नालायक आदमी हूँ, मैंने मेरे पास कहाँ से बातें आएंगी। बहुत बड़ा अच्छा नया साल लगा है दो हज़ार सोलह का, तो मैंने फ़ोन किया, मैं कहा हज़रत कोई नसीहत कर देना इस साल की। बड़ा प्यारा उन्होंने जुमला बोला, उन्होंने बोला खुद से उठोगे तो खुदा तक पहुँचोगे ना, हम खुद से नहीं उठ पाते। कायनात का सबसे बड़ा झूठ मैं है, ये मैं मैं कुछ हूँ। मैं का नशा जो शराब होती है, मैं का नशा एक रात में उतर जाता है, ये मैं का नशा ज़िंदगी भर नहीं उतरता। जो बंदा बोलता है ना मैंने गुरूर तकब्बुर कुछ नहीं है, झूठ बोलता है, मरते दम तक नहीं जाता। हम चाहते हैं हमारी बात सबसे आखिरी में सुनी जाए, क्यों? हमें गुरूर होता है कि जी मेरी बात की सबसे बड़ी मांग है, सबसे ज़्यादा वैल्यू मेरी है। हम रोटी के जो किनारे हैं वो नहीं खाते, बीच में से रोटी खा जाते हैं, ये सब तकब्बुर की निशानी है। मेरी बात सुनी जाए, मेरी बात का जवाब दिया जाए, मैं आपसे टाइम मांगूँ तो आप मुझे उसी वक्त टाइम दें। फेसबुक पे बच्चा आया, उसने मुझे चैट शुरू की, उसने बोला आप मेरे शेख हैं, आप मेरे पीर मुर्शिद हैं और आप मुझे गाइड करें। बात करता रहा, अट्ठारह मिनट बाद जब बात ख़त्म हुई तो मुझे गालियाँ दे रहा था माँ बहन की। तो हमारे मुल्क का जो पेशेंस लेवल है वो अट्ठारह मिनट में शेख से हरामज़ादा बना देता है, ये पेशेंस लेवल है। तो इस पेशेंस के साथ अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी संवर जाएगी, बहुत मुश्किल है, ऐसा होता नहीं भाई, कहीं नहीं होता, मुश्किल है।